How to fix Indian Bank customer app not working and not opening problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, अगर आपको इंडियन बैंक कस्टमर ऐप के अंदर पे कोई भी इस तरह का प्रॉब्लम आ जाते हैं तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं और क्या सॉल्यूशन करना होगा, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ठीक है, तो कभी-कभी दोस्तों ऐप के अंदर पे इस तरीके का प्रॉब्लम ऑक्यूट हो जाते हैं, क्योंकि दोस्तों ऐप में जब बग्स वगैरह आते हैं तब हमारा ऐप इस तरीके से मिसबिहेव करते हैं। या तो फिर दोस्तों मान लीजिए आपका ऐप डेटा क्रैश हो जाते हैं या तो फिर आपका ऐप डेटा करप्टेड हो जाते हैं, तो उन सब के वजह से भी प्रॉब्लम हो जाते हैं ऐप के अंदर पे। ठीक है, तो वो सारे चीज़ यहाँ पे हमें फिक्स करना होगा। तो उसके लिए क्या सॉल्यूशन करना है, कैसे फिक्स होगा, ये मैं आपको इस वीडियो पे बताते जाऊंगा, तो आप भी उस तरीके से फॉलो करते जाना है। और दोस्तों जो भी प्रोसेस, जो भी सॉल्यूशन होगा वो स्टेप बाय स्टेप ही बताने वाला हूँ। ठीक है, तो आपको भी उस तरीके से फॉलो करना है। दोस्तों चलिए वीडियो को बिना देर के हुए शुरू करते हैं और देखते हैं कैसे सॉल्व होगा ये प्रॉब्लम। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा, और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज भी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या करके देखना होगा दोस्तों, यहाँ पे रिसेंट बटन पे क्लिक कीजिए, क्लियर ऑल पे क्लिक करके सारे ऐप को बंद कीजिए, उसके बाद मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए। रिस्टार्ट करने के बाद एक बार चेक करके देखिए कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। अगर सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, कभी कभार सॉल्व हो भी जाते हैं रिस्टार्ट के मदद से, ठीक है, लेकिन कई बार नहीं भी हो पाते। अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते हैं रिस्टार्ट से तो आपको जाना होगा प्ले स्टोर में और सर्च करना होगा इंडियन बैंक कस्टमर ऐप। जाके दोस्तों आपको यहाँ पे सिंपली ऐप अपडेट करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ऐप अपडेट करने से आपका बग प्रॉब्लम भी सॉल्व होगा। अगर ऐप के डेटा में कुछ प्रॉब्लम्स वगैरह हुआ है, जैसे कि क्रश प्रॉब्लम हो सकते हैं, अगर आपका ऐप डेटा वगैरह करप्ट हुआ है तो उन सबको दोस्तों अपडेट फिक्स कर सकते हैं। ठीक है, तो मेक श्योर तो अपडेट, तो अपडेट करने के बाद आप मोबाइल को रिस्टार्ट भी ज़रूर कर लीजिएगा। रिस्टार्ट करने के बाद में दोस्तों आप यहाँ पे क्या कीजिए, दोबारा से ऐप को ओपन कीजिए और थोड़ा चला के देखिए। दोस्तों किसी किसी का जो प्रॉब्लम रहते हैं वो इतना सॉल्यूशन करने के बाद में फिक्स हो जाते हैं, लेकिन मान लीजिए अगर ये सॉल्यूशन करने के बाद भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो फिर क्या करना है। तो दोस्तों आप जाइए नेक्स्ट सॉल्यूशन पे, उसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग। सेटिंग का इंटरफेस ये होगा, तो आपको स्क्रॉल डाउन करके ऐप एंड नोटिफिकेशन पे जाना है।
दोस्तों यहाँ पे आपको app and notification, manage app, install app, app management, app manager या फिर ऐप्स करके ऑप्शन मिल सकते हैं। तो यहाँ पे जाके आपको इंडियन बैंक कस्टमर ऐप को सर्च कर लेना है। फोर्स स्टॉप करते हुए ओके कीजिए। उसके बाद स्टोरेज एंड कैश पर जाए, क्लियर स्टोरेज ओके कीजिए। उसके बाद बैक कीजिए। बैक करने के बाद आपको स्टोरेज यहाँ पे क्लियर डेटा कर देने के बाद आपको परमिशन पे जाना है, ठीक है। तो परमिशंस वगैरह अलाउ कर लीजिए। तो एक एक करके आपको सारे परमिशंस अलाउ करते जाना है। जब परमिशन अलाउ होगा तब बैक कीजिए, मोबाइल डाटा एंड वाईफाई पे जाइए, बैकग्राउंड डाटा को एक्सेस कर दीजिए। उसके बाद लिखा हुआ है यहाँ पे disable wifi, disable data uses, अगर यह बटन ऑन है तो बंद कीजिए, ठीक है। अगर आपके मोबाइल पे सेटिंग इस तरीके से है तो आपको यह सेटिंग बंद करके रखना है। लेकिन मान लीजिए आपके मोबाइल पे लिखा हुआ है वाईफाई एंड डिसेबल ओनली, वहाँ पे किसी भी तरीके से डिसेबल मेंशन नहीं किया हुआ है, तो ये सेटिंग को ऑन करना होता है। लेकिन आपको अपने मोबाइल के सेटिंग के हिसाब से ही इसको अप्लाई करना है, ठीक है। तो यहाँ पे अपना वाईफाई और डेटा यूजेस का जो एक्सेस है वो चेक कर लीजिए। उसके बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करके आप एक बार चेक करके देखिए कि आपका ऐप का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। दोस्तों इतना में Problem Solved हो जाना चाहिए। किसी किसी का जो प्रॉब्लम रहते हैं वो दोस्तों इतना में कम्प्लीटली फिक्स हो जाते हैं, ठीक है। इतना सॉल्यूशन करने के बाद सॉल्व हो जाते हैं, तो आपका भी हो जाना चाहिए। लेकिन मान लीजिए बाई एनी चांस अगर Problem Solved नहीं होते तो फिर क्या करना है, तो दोस्तों आपको उसके लिए अगला सॉल्यूशन जाना है, ठीक है, जो कि लास्ट सॉल्यूशन होगा हमारा। तो यहाँ पे आप ऐप को रीइंस्टॉल कर लीजिए। पहले तो आपको प्ले स्टोर पे जाके ऐप का अनइंस्टॉल बटन क्लिक करना है और अनइंस्टॉल कर देना है। उसके बाद दोस्तों डायरेक्टली इंस्टॉल मत कीजिए, आपका सॉफ्टवेयर वगैरह चेक कर लीजिए मोबाइल का। अगर सिस्टम अपडेट नहीं है तो सिस्टम को अपडेट करना होगा। सिस्टम अपडेट वगैरह कर लेने के बाद आप प्ले स्टोर में जाइए एंड आप यहाँ पे रीइंस्टॉल कर सकते हैं। तो जैसे ही दोस्तों आपका ऐप रीइंस्टॉल होगा, आपका प्रॉब्लम भी उसी वक्त फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो आपका जो यहाँ पे इंडियन बैंक कस्टमर ऐप है, अगर उसमें इस तरीके का कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इशू है तो सिंपली आप इस सॉल्यूशन की मदद से फिक्स कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.